इंदौर में प्राचीन अन्नपूर्णा मंदिर को अब दिल्ली के अक्षरधाम की तर्ज पर बनाया जाएगा, जिसके जीर्णोद्धार के लिए कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा और सांसद शंकर लालवानी ने भूमि पूजन किया। इस दौरान बीजेपी और कांग्रेस ने शिष्टाचार राजनीति का संदेश भी दिया। देखिए खास रिपोर्ट। इंदौर में छह दशक पुराने अन्नपूर्णा माता मंदिर का 20 करोड़ से ज्यादा की लागत से जीर्णोद्धार किया जाएगा। जी हां, अक्षरधाम की तर्ज पर अन्नपूर्णा मंदिर को पूरी तरह संगमरमर का बनाया जाएगा। मंदिर ट्रस्ट समिति और प्रदेश के कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा, सांसद शंकर लालवानी ने विधि विधान से पूजा अर्चना कर मंदिर के कायाकल्प के लिए भूमि पूजन किया। इस दौरान बीजेपी कांग्रेस के शहर अध्यक्ष सहित कई नेता मौजूद रहे। जिस स्थान पर वर्तमान में यज्ञशाला बनी है, उसे हटाकर वहां से नए मंदिर का निर्माण किया जाएगा। इसके निर्माण के बाद अन्नपूर्णा, कालका माता एवं मां सरस्वती की प्रतिमाओं को विराजित करेंगे। मंदिर के बाहर 55 फीट ऊंचा हाथी गेट वैसा ही रहेगा।
देखिए, ये जो हमारा अन्नपूर्णा मंदिर पहले बना था और उस समय बना था तो पूरे देश में इसकी चर्चा थी और जिस प्रकार का हम द्वार देखते हैं, ये बहुत ऐतिहासिक मंदिर है। लेकिन कुछ समय पहले ही त्र्यंबकेश्वर में यहीं के महाराज जी और यहीं के लोगों ने मिलकर और महाराष्ट्र के लोगों ने मिलकर त्र्यंबकेश्वर में भी अन्नपूर्णा मंदिर बनाया है और वो मंदिर भव्य बनाया। सबकी मंशा भी थी, सबके मन में भाव भी था कि जब त्र्यंबकेश्वर में इतना अच्छा मंदिर बन रहा है तो यहाँ पर भी एक ऐसा मंदिर होना चाहिए माता अन्नपूर्णा का, क्योंकि यहीं से वहाँ मंदिर बना है और यहाँ बहुत पुरातन पुराना मंदिर है। तो जीर्णोद्धार की बात है कि नया मंदिर मार्बल का बनाया जाए, वो सबकी इच्छा थी और उसी का आज भूमि पूजन है और सब लोग मिलकर ये जो आने वाला समय वाला आने वाले समय में जो मार्बल का मंदिर बनने जा रहा है, मुझे लगता है ये मध्य प्रदेश का और देश का प्रमुख मंदिरों में एक कहलाएगा। और जिस प्रकार की परिकल्पना आर्किटेक्ट ने की है, हमने देखी है, कुछ दिन पहले भी हमने चर्चा की थी और मुझे लगता है ये बहुत बड़ी सौगात है धार्मिक इंदौर और मध्य प्रदेश को।
करीब 6,600 वर्ग फीट क्षेत्र में मंदिर का निर्माण किया जाएगा। मंदिर निर्माण में सफेद मकराना मार्बल का इस्तेमाल होगा। कैबिनेट मंत्री सज्जन सिंह वर्मा ने कहा कि सीता माता मंदिर, महाकाल मंदिर के जीर्णोद्धार के लिए Kamalnath सरकार ने राशि दी है। सरकार का दायित्व है कि हर धर्म को सम्मान मिले।
ऐसा ऐसा नहीं है।
माँ अन्नपूर्णा का ये पवित्र स्थान हम इंदौर और मालवा वासियों का आस्था का केंद्र है। ये तो हम सबका सौभाग्य है कि मंदिर के ट्रस्ट के लोगों ने हम लोगों को याद किया और उनके कार्य में सहयोगी की भूमिका निभाने के लिए हम लोग यहाँ उपस्थित हुए हैं। Kamalnath जी ने बहुत पहले घोषणा कर दी थी, सीता माता के मंदिर के लिए करोड़ों रुपया उन्होंने दिया है। महाकाल मंदिर का जीर्णोद्धार 300 करोड़ से हम लोग करा रहे हैं। 160 करोड़ के आसपास ओंकारेश्वर मंदिर का भी जीर्णोद्धार। ये हमारा सौभाग्य कि ईश्वर ने हमें मौका दिया है। हम लोगों ने कभी धर्म मंदिर मस्जिद के नाम पे राजनीति नहीं की, लेकिन धर्म आगे बढ़े, हर धर्म को एक विशेष दर्जा मिले, ये हमारी धर्मनिरपेक्ष सरकार है Kamalnath जी के नेतृत्व में। ये उसका दायित्व है कि हर धर्म को समान सम्मान मिले और हर धर्म आगे बढ़े। इसलिए हमारी कोशिश होती है कि हम।
मंदिर बनने में करीब तीन साल का वक्त लगेगा। मंदिर का हॉल 60 बाय 60 का रहेगा। परिक्रमा स्थल 60 बाय 12 फीट का रहेगा। इस प्रकार मंदिर का पूरा एरिया 108 फीट लंबा रहेगा। मंदिर में कुल 50 स्तंभ रहेंगे। कुल मिलाकर जिस तरह से अन्नपूर्णा मंदिर की परिकल्पना की गई है, उसके मुताबिक ये देश के अहम मंदिरों में शुमार होगा। Bureau report, MP news, Indore.